हेलो फ्रेंड्स, मैं नेहा अपने चैनल Neha ki cooking में आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हमने बनाई है तरबूज की एक ऐसी रेसिपी जो आपने कभी नहीं बनाई होगी। तो अगर तरबूज खा के आप बोर हो चुके हैं तो इस तरीके से तरबूज की एक नई रेसिपी बनाइए जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और बहुत ही ज़्यादा कम समय में ये बन के तैयार हो जाते हैं। तो तरबूज के की ये रेसिपी बनाने के लिए हमें पहले तरबूज को ले लिया है और उसको कट करके उसका जो अंदर का भाग होता है उसको हमने पहले उसको कट करके उसके बीच का भाग है जो उसका हमने कट के निकाल लिया है और ऊपर का भाग हम हटा देंगे और बीच का जो भाग है उसका हम ये छोटे-छोटे पीसेस में कर कट करके और मिक्सी जार में इसको पीस लेंगे और इसका जो जूस है हमें उसको निकाल लेना है। इस रेसिपी में हमें जूस की ही ज़रूरत पड़ेगी, तो हम इस तरीके से मिक्सी में से पीस के उसका जो जूस है उसको निकाल लेंगे और बहुत ही ज़्यादा आसानी से बनने वाली ये रेसिपी हम बनाएंगे और बच्चे भी इसे बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो इसको बनाने के लिए हमने एक गिलास जो हमने ये जो वाटरमेलन है उसका हमने एक गिलास जूस लिया है। तो देखिए हमें एक बर्तन में इसका जूस निकाल लेना है और इसको हम इसमें हमने जो मतलब हमें डालना है इसमें हम पहले रेड कलर डालेंगे, वो भी एक पिंच डालेंगे आप, वो सिर्फ कलर के लिए है क्योंकि अगर आप उसको थोड़ा सा और अच्छा कलर देना चाहते हैं, पकाने के बाद इसका कलर थोड़ा सा हल्का हो जाता है, इसलिए हम थोड़ा सा इसमें रेड कलर डाल देते हैं। और उसमें हम अपने स्वाद के अनुसार चीनी डालेंगे। यहाँ पे हमने आधी कटोरी चीनी डाली है और आप चीनी ज़्यादा या कम कर सकते हैं क्योंकि चीनी को थोड़ा अगर ये खुद भी मीठा होता है, आप इसमें थोड़ा सा ही चीनी डालें। उसके बाद हमने उसको एक मतलब कढ़ाई में निकाल लिया है और हम थोड़ा सा एक कटोरी में अरारोट लेंगे और उसको लेने के बाद हम उसमें पानी डाल के उसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। और इधर हम पहले जो कढ़ाई में हमने जो तरबूज का जूस था उसको थोड़ी देर तक पका लेंगे जब तक उसका ये जो चीनी है वो मेल्ट नहीं हो जाती। और कम से कम एक या दो बार इसमें अच्छी तरीके से मतलब ये जब खौलने लगे तो अगर ये दो बार, एक से दो बार जब खौल जाए तब तक हमें इसको अच्छी तरीके से चलाते हुए पकाना है, क्योंकि जो इसका जो हमने इसमें चीनी डाली है और कलर डाला है वो अच्छी तरीके से पक जाए। तो हमारा जो ये है अच्छी तरीके से तरबूज का जो जूस था पहले हमने उसी को डाला था और वो पक भी चुका है। तो हमने जो ये अरारोट को हमने जब पानी में मिक्स करके रखा था, उसको हम एक बार और मिक्स कर लेंगे ताकि वो नीचे पैन मतलब जमा ना हो, उसको हम एक बार फेंट के इसी में तरबूज के जूस में हम डाल देंगे। और डालने के बाद उसे हम एकदम लगातार चलाना है, क्योंकि उसको जब हम डालते हैं तो उसकी गुठलियाँ बनने लगती हैं, इसलिए हमको तुरंत ही उसको चलाते रहना है और एकदम चलाते हुए ही इसको पकाना है। आप देख सकती हैं कि वो आ, कितना मतलब अभी आ, बहुत ज़्यादा मतलब पानी जैसा है, तो हमें इसको थोड़ा पकाते हुए इसको ठीक करना है। अभी ये बहुत ज़्यादा पतला है तो हम इसको चलाते रहेंगे और पकाते रहेंगे। आप देख सकती हैं कि हमें इसको चलाते हुए इसकी क्वांटिटी भी कम होती जा रही है और ये तलहटी जो है नीचे की तली को छोड़ रहा है। तो धीरे धीरे हमें पकाते हुए इसको चेक करते रहना है कि अगर हम इसको चेक करेंगे तो ये जो पैन है जिसमें हम उसको एक दो बूंद गिरा लेंगे किसी प्लेट में, तो हम उसको जब उठाएँगे तो वो आसानी से उठ, हाथों में उठ जाएगा और प्लेट को छोड़ देगा। उसी प्रकार से ही हम इसको चलाते हुए जाएँगे और पकाते हुए जाएँगे। तो अभी ये नहीं पका है, अभी इसको थोड़ा सा और टाइम लगेगा पकाने में। इसको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है पकने में। आप इसको पाँच मिनट में ही बना के तैयार कर सकते हैं। ये आपकी क्वांटिटी के ऊपर है, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हैं तो थोड़ा सा समय ज़्यादा लेगा और थोड़ा कम क्वांटिटी में लेंगे तो ये कम समय लगेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये एकदम अच्छी तरीके से पक चुका है और हम इसको जब तलहटी में चला चला रहे हैं कढ़ाई में तो ये अपनी तली छोड़ दे रहा है। बहुत ही आसानी से ये अपनी तली छोड़ दे रहा है, हमें एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना पड़ रहा है। ये देखिए एकदम अच्छे तरीके से पक चुका है। अब इसको हम जब निकालेंगे ग्लास में तो ये अच्छी तरीके से सेट होने के लिए तैयार है। तो यहाँ पे हमने एक कांच का ग्लास लिया है और हम इसको इसमें डाल देंगे और अच्छी तरीके से हमें इसमें डाल के इसको थोड़े देर तक लिए सेट करने के लिए हम इसको छोड़ देंगे। तो देखिए हमारा जो ये ग्लास में है वो अच्छी तरीके से हमने इसमें डाल दिया है। आप इस तरीके से फाइबर का भी ग्लास ले सकते हैं, नहीं आप, आप कांच का ग्लास पसंद करती तो चाहे जिस ग्लास में इसको सेट करने के लिए रख सकती हैं। यह हमने फ्रिज में थोड़ी समय के लिए रख दिया था, एक से दो घंटे के लिए। और ये जो ग्लास है वो देखिए ग्लास का शेप लेके वो किस तरीके से आ चुका है। ये बहुत ही आसानी से ग्लास को छोड़ देता है, आपको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना पड़ता है। हाँ, बस थोड़ा सा इसको देख लें कि ये सेट हो चुका है या नहीं। आपको जब तक ये सेट ना हो जाए तब तक इसको फ्रिज में रखे रहना है। देखिए एकदम ये ठंडा हो चुका है और ग्लास के ही शेप में ये आ चुका है। आप जिस शेप में इसको बनाना चाहें आप उस शेप में बना सकती हैं। अगर आप चाहें तो इसको किसी बड़ी कटोरी में रखें तो ये कटोरी का शेप हो जाएगा। आप जिस भी शेप में इसको रखना चाह, बनाना चाहें उस शेप में इसको रख सकती हैं। देखिए कितनी अच्छी और परफेक्ट बन के तैयार हुई है। तरबूज की जो रेसिपी है ये मीठी है, बच्चे इसे बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं या फिर आप चाहें तो जो कोकोनट होता है उसका कोट कर सकते हैं इसको। तो हम इस तरीके से कोकोनट का कोट करके इसको थोड़ा सा अच्छा लुक दे रहे हैं। आप चाहे तो इसको चीनी में भी कोट कर सकते हैं और आप चाहे तो मिल्क पाउडर से भी इसको कोट कर सकते हैं। आपको जो पसंद हो आप उसमें इसको कोट करिए और इसको बच्चों को दीजिए, बड़ों को भी सर्व करिए। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने में। और देख रहे हैं आपको ये देखने में भी कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। तो इस तरीके से आप तरबूज की ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपने भी इसको ट्राई किया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपकी जो तरबूज की ये रेसिपी मैंने आपको बताई है वो आपकी कैसी।